राजस्तान की दो अलग अलग जलों से खबर आ रही है जो सोचने पर मजबूर करी कि क्या ये तीसरी लेर की दस्तक है दूंगरपूर में 12 माई से लेकर अब तक कुल 325 बच्चे कोरोना संक्रमित पाए गए हैं वही 200 जले की बात करें तो यहां भी 1 माई से 21 माई की बीच में 341 बच्चो को कोरोना ने अपनी चपेट में ले लिया है दूंगरपूर में कोरोना संक्रमित होने वालू की उम्र 6-18 साल के बीच में है राजस्तान सरकार ने दोनों ही जलों को तीसरी लहर को लेकर अलर्ट जारी किया है वही बच्चों के लिए वाड और उनके इलाज के पुखता इंतजाम करने के निर्देशते दिये गए है 12 माई से आज दिनांक तक 315 बच्चे 0-19 आयू वर्ट के पॉजिटिव पाए गए जिन में 0-9 वर्ष के 60 बच्चे तथा 9-19 वर्ष के 255 बच्चे थे सभी बच्चों को दवाएं दे दी गई है तथा यह हमारे बहतर सर्विलेंस बहतर मॉनिटरिंग और जांचों के कारण संबब हो पाया है मार्च, अप्रेल, मई यानि की विगत तीनों मईने में जो जीरो से लगे 12 साल तक के बच्चे उनमें पोजिटिव होने का जो ट्रेंड वो सेम है उसमें किसी प्रकार की परतैसित रूप से कोई वर्दी नहीं हुई है तो मैं उसका खंडन करना चाहूंगा कि वो संक्या भी सही नहीं है और जीरो से बारा की केटेगरी में वर्द्बान में जिले में 50 से भी कम बच्चे संक्रमित है फिलाल यह रुकिंगे एक ब्रेक के लिए आज तक पर खबरों का समसला जा रही है देखते रहिए आज तक